भाजपा प्रवक्ता Kedar Gupta ने Congress पर जमकर निशाना साधा है। केदार ने कहा है कि Congress जातिगत जनगणना की बात कर आपस में लड़ाना चाहती है। पीएम मोदी ने कहा, मैं चार जातियों को मानता हूं, गरीब, किसान, महिला और नौजवान, और भाजपा भी इसी के लिए काम कर रही है। उन्होंने आगे कहा कि हमारे घोषणा पत्र में मुफ्त चावल देने की बात नहीं थी। अच्छी सरकार आती है तो अच्छा काम करती है। वहीं Congress की यात्रा को लेकर उन्होंने कहा कि Congress के सूर्य का अस्त हो चुका है।
Congress पार्टी जहां जातीय जनगणना की बात करके आपस में लड़ाना चाहती है, विभेद करना चाहती है, वहीं माननीय नरेंद्र मोदी जी ने कहा है कि मैं तो चार जातियों को मानता हूं, एक गरीब, किसान, महिला और नौजवान। भारतीय जनता पार्टी छत्तीसगढ़ में इन चार जातियों पर काम कर रही है। आप देखें, किसान भाइयों को सुशासन दिवस पर दो साल का बोनस दे दिया गया, इकतीस सौ रुपए में इक्कीस क्विंटल चावल की खरीदी, धान की खरीदी चालू हो गई। ये किसानों के लिए है। युवाओं के लिए एक लाख भर्ती का जो हमारा प्रण है, आप देखिए पुलिस विभाग में भर्ती भी शुरू हो गई। महतारी वंदन, महिलाओं के लिए महतारी वंदन योजना चालू हो गई। और गरीब के लिए हमारे घोषणा पत्र में नहीं था, हमारे मोदी के गारंटी में भी नहीं था कि हम चावल मुफ्त देंगे, पर अगर अच्छी सरकार आती है ना तो अच्छे काम करती है। अब गरीबों को मुफ्त अनाज मिलेगा और यही अंत्योदय है। ये भाजपा का संकल्प है और भाजपा इसमें आगे बढ़ती रहेगी। देखिए, Congress का दावा है कि Congress सबसे पुरानी राजनीतिक पार्टी है और उसके स्थापना दिवस पर भी लोगों को ढो के ले जाना है। कोई स्वस्फूर्त जाने की इच्छा नहीं कर रहा, क्योंकि किसी के दिल में अब Congress के लिए सम्मान बाकी नहीं है, और जब सम्मान बाकी नहीं है तो स्वस्फूर्त जाएंगे कहां? ढोने के लिए जिला अध्यक्षों को दस गाड़ी, विधायकों को पचास गाड़ी, अब तो अधिकारी है नहीं तो कैसा करेंगे? ढोने की भी मजबूरी है। और निश्चित रूप से Congress का पूरी तरह से मैं बोलूंगा सूर्य का अस्त हो चुका है और अब खींच खींच के ले जा रहे हैं अपने स्थापना दिवस पर। बड़े शर्म की बात है।